जिस तरह से रेलबे के बिद्यार थी आज दुख में थे उससे भी ज़्यादा दुखी आपको डिफेंस के बिद्यार थी हैं चाहे वो आर्मी हो नेवी हो एरफोर्स हो यानि कहा जाए तो डिफेंस के भी बच्चों पर बहुत जास्ती हो रहा है अन्याय पर अन्याय हो रहा तो आप रिटन रिजल्ट दे देते हैं और बंद कर देते हैं बच्चे जाए तो जाए Если Canad mín एक और बाते हैं कि जो जो टीचर लोग साथ दियें आरारबी में उन पे फायर हो गया तो कहीं आप पावाज उठा रहे हैं तो आप पे भी फायर हो जाए तो हो जाए फायर अभी हमारे साथ जुड़ गए हैं पटना के सतेंद्र गुरु जी आपको बता दे कि ये प्रते एक वर्ष 2000 तक डिफेंस में बहाल करवाते हैं यानि इनका जो प्रोड़क्ट होते हैं 2000 तक जाते हैं हमने सोचा कि आप जितने भी दर्सक हमें देख रहे हैं साइद कहीं ने कहीं वह आर्मी में होंगे सभी सरहत पर जाके लड़ने का इक्षा रखते होंगे इसी चीज को लेकर हम सर के पास पहुचे सर सबसे पहले बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका आपको भी धन्यवाद आरियन जी और जैसे आप आपने रेलवे एंटीपीसी का मुद्दा उठाया वो सराह निये था और आपका कार अतुल निये था और आप लोगों के कार के बदोलत आज रेलवे के अभियरतियों को मलहम लगा सरकार ने उनकी मांगों को सुना लेकिन जिस तरह से रेलवे के विद्ध्यार थी आज आर्मी हो नेभी हो एरफोर्स हो यानि कहा जाए तो डिफेंस के भी बच्चों पर बहुत जास्ती हो रहा है अन्याय पर अन्याय हो रहा है मतलब अन्याय की सीमा पार हो चुकी है और हम सभी सिच्छक उन विद्ध्यारतियों को थामे हुए हैं पिछले दो वरसों से इनके के लिए कोई भकेंसी नहीं आया है बच्चे आर्मी का जो त्यारी होता है उसमें पहले फिछकल होता है और डिफेंस अपने भकेंसी लेने के मामले में हमें साब पंच्वल रही है सर एक काउंटर कोशन करेंगे जितने भी हमारे युवा देख रहे हैं कहीं ने कहीं यह सोचना है कि करोना है लेकिन आपको भी पता होगा कि मार्केट में सभी चीज़े चालू है गाइडलाइन्स के साथ सभी चीज़ों को ओपें किया गया है लेकिन जो फीजिकल के लिए द दे देते हैं फिजकल का डेट दे देते हैं और बंद कर देते हैं बच्चे जाएं तो जाएं कहां आपको मालूम होगा कि पिछले 29 जनवरी को इस देश में एक दिहास हुआ इस देश के अंतिम पंक्ति में खड़े हुए विद्यार थी किसान का बेटा मजदूर का बेटा जो सेना के लिए तैयारी करता है उन्होंने ट्विटर कंपेंड चलाया और उनका कंपेंड जो है वो आपको ट्रेंडिंग पर रहा लगने के बावजूद कोई असर दिखा क्या आप लोगों को कुछ असर नहीं दिखा कुछ असर नहीं दिखा मुझे दुख होता है इस द का बैच्चा एक मजदूर का बच्चा आपको ट्विटर पर चीज को ट्रेंड करा रहा है सांती से अपने मांग को पूरा करने के लिए कोसिज कर रहा है यानि फीजिकली नहीं डिजिटली आपको बता दे कि आर अर भी एंटी पीसी वालों के साथ भी हुआ था करीबन बातों को सुनते होंगे तो कहीं नहीं आपसे वह तो कोशन भी अब करते होंगे से आप लगतार इतने दिन से पढ़ा रहे हैं अब हमारी जिंदगी कैसे चलेगी देखें वार बार कोशन करते हैं और सेना की त्यारी करकर के बहुत सारे युवा ओभरेज हो गया हैं बच् जब देख्व साल से उनका एक्जाम नहीं लिया जा रहा है, कोविड का कारन दिया जा रहा है और 9 वार 9 वार उनके एक्जाम को पोस्पान किया गया बच्चे हताहत हैं, हम सभी सिच्छक, हिंदुस्तान के सारे सिच्छक बच्चे को थामे हुए हैं जिस दिन हम लोग हाथ अठा देंगे पता नहीं ये बच्चे क्या कर देंगे अगले फिर पांग दिन बाद ये सारे बच्चे मिलकर एक सब्ता के लिए लगतार ट्विटर पर अपना कंपेंड चलाने वाले हैं पर दुख इस बात का होता है कि इस अहम मुद्दा को कोई भी मीडिया चैनल उसको उठाना नहीं चाह रहा है कल मैं करीब दस मीडिया होस में गया कई लोगों से मिला कई लोग ने हमारा बात भी सुना पता नहीं उनकी क्या मजबूरी है बच्चों का व्यथा कोई सुनने के लिए तैयार ही नहीं है सबको लग रहा है कि नहीं सिर्फ रेलबे में प्रोब्लम है दोस्तों इस देश में अब सिर्फ रेलबे के अभी अर्थियों के लिए प्रोब्लम नहीं है डिफेंस के विरतियों के लिए भी प्रोब्लम है बैंकिंग बालों के लिए भी प्रोब्लम है और इवन कहा दें कि सरकारी नौकरी का तयारी जो जो बच्चे कर रहे हैं हो आज के डेट में बहुत निरासा में बहुत दुख में और बहुत ब्यथा में जी रहे हैं उनका ब् स्धाइन रखपाएं सादीाइस उम्र से अलकिन काहां हो रहा है। जब से सरकार आई है युवा कितने ब Takes beer आए यानि कि कहा जाए तो पिछले के मुकाबले अभी कितना बेरोजगारी बढ़ रहा है हर एक फिल्ड में बेरोजगारी है कि नी सर बिल्कुल आप सही बोल रहे हैं और सेना का त्यारी करने वाले यूबा तो यार इस तेश के पके सच्चे भक्त हैं वो सुबह साम दोड़ते ह हैं परसान रहते हैं गरीब घर के बच्चे हैं और उनका बकेंसी नहीं लिया जा रहा है कई यूबाव ने आत्फ़त्या कर ली है जिम्मबार कौन होगा सर बताईए अब इसका जिम्मबार आप स्वैम समझेगी कौन है कौन है इसका जिम्मबार और अभी जो महाल बना हुआ है इस महाल पर सरकार अगर ततकालिक नहीं सोचती है तो यूबा अनकंट्रोल हो जाएंगे हम सभी सिच्चक उनको थामने का प इंट्रव्यू लिया था हम 100% कहते हैं कि मैंने यार उनका सारा वीडियो देखा उनका कोई मांग नहीं था कि बच्चा सड़क पर आजाए बच्चा को अपना परिच्छा चाहिए सर कहीं ने कहीं एक और बाते हैं कि जो जो टीचर लोग साथ दिये आरार बी में उन पर ए चाहिए यह आपके भाईया देश के मतलब भावी सैनिक हैं यह देश के सेवा के लिए दम बिल्कुल बेचैन हैं इन्होंने सारे बच्चों ने आर्मी का त्यारी करने वाले सारे बच्चे प्रटेस्ट कर रहे हैं लेकिन उनके तक्ति पर चाहे उनके कमेंट में एक बात आर्मी के खिलाप नहीं लिखा हुआ है सब लिखते हैं कि आई लब इंडियन आर्मी ते ऐसे बच्चे हैं और ऐसे बच्चे के साथ जब यह सब होगा तो यह इससे बड़ा दुरभाग और क्या हो सकता है आप सिंगल ऐसे परसन हैं जिन्नोंने हिम्मत किया और इस मुद् स्थार पढ़ रहे हैं इतने सालों से अगर वह कैन नहीं आएगे तो उन पे मेंटल प्रेशर भी दिया जाएगा घर के तरप से लोगों के दिमाग में चीज चलता से दो सालों से सेदा के तयारी करने वाले करोलो करोलो मुदे को नजर अंदाजưa किया जा रहा है किसी बी देश के लिए अच्छी बात नहीं है हम लोग सिछह थाम शकते हैं समझा सकते हैं बच्चे दो छो के माध्यम से हम लोग ने हर फरी के मद्यम से यह जानने का कोशिज किया लेकिन काना दिया जा रहा है कोवीड लेकिन जब कोवीड में आपको अटनो स्कूल मिलिटरी स्कूल के 6-789 के बच्चे का एकजाम लिया या सकता है सबसे बड़ी सवाल कोरोना है आपने कहा तो उतर परदेशा 37-35 राज में चुनाओ कईसे हो रहा है तो आप खुद समझ रहे हैं आरियन जी आपसे बहतर कौन समझ सकता है जब करोनों लोग लाइन में लगकर वोट देंगे उसके लिए करोना नहीं होगा सरकार हम युवाओं को नहीं देख रही है हम लोग यार किसी पार्टी से किसी दल से नहीं है हम किसी के समर्थक नहीं है हम सिच्छक है हमें हमारे बच्चों का इंसाफ चाहिए बच्चे हम से पढ़ते हैं बच्चे हम लोग से कोश्चन करते हैं और नौनों बार जब एक्जांप प्रस्पॉइंड किया जाएगा तो हम लोग कितना मुटिवेट कर सकते हैं एक लेवल अब ऐसा पहुंच जाता है कभी कभी लेवल ऐसा पहुंच जाता है जब उस लेवल भी दियें ऐसा नहीं है आज यह बात सरकार के सामने आई और सरकार ने मतलब की मार्च में बोला है कि नहीं हम रेलवे इंटीपीसी ग्रूप डी का सारा मामला सेटल कर देंगे अब बताइए आरियन जी कि अगर सरकार अपने बादे पर खरे नहीं खरा नहीं उतरती है और ब टीचर रोक पाएगा यह तो सिच्छक है कि बच्चों को थामे हुए है रोके हुए है जिदने यार सिच्छक इस पर काम करना बंद कर देंगे तो इस देश में तरही माम हो जाएगा तो मेरा सरकार से आगरा है कि किरपया करके इन विद्यार्थियों के बारे में सोचिए फ्रासा ध्यान दीजिए इनका एक्जाम लीजिए बहुत ज़्यादा दुख में हैं इनका दुख का बर्नन नहीं कर सकते हैं गरीब घर का बच्चा आज के डेट में सेना का त्यारी करने वाला बच्चा फोज का बर्दी परने वाला बच्चा गाट का नौकरी करने के लिए मजबूर है रिक्सा चलाने के लिए मजबूर है प्राइवेट फैक्टरी में मजदूरी करने के लिए मजबूर है तो इस देश का जब यूबा सबसे स्वस्त यूबा जिन यूबा में तरंग है उरजा है सचा मन का यूबा है उस मन को दुखी नहीं किया जाए स्टुडेंट और एक टीचर का रिलेशन अलगी लेवल का रिलेशन होता है कहीं ने कहीं स्टुडेंट्स को प्रॉब्लम होता होता आप से जरूर शेयर करते होंगे कि सर ऐसे समस्या सामने आ रही है जितने लोग भी हमें देख रहे हैं उनसे आप क्या अपील करना चाहते है हम यहीं अपील करना चाहते हैं कि भाईयों समस्या केबल रेलवे एंटीपीसी में नहीं है समस्या डिफेंस में भी है समस्या आपको एयर बेंकिंग में भी है और कहिए कि बिरजगारी अपने चरम पर है सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए आप लोग इस बात को ज़्य ज़्यादा से जब ज़्यादा पहलाई एए रहार से भी हैं पहले आदमी आंगा हम्ही और आने किया तो आफने पर साइए प्ला कोई भी मंत्री के पात जाते हैं यह कहीं भी जाते हैं इस मुद्दा को आप जरूर रखिए आपका बहुत भला होगा देस जी सर हम चाहते हैं कि जितने भी स्टुएंट्स हमें देख रहे हैं एक बार इस वीडियो को शेयर कर दें चुकि आपके घर में भी आ सकते हैं कि डिफेंस में जाने वाले बच्चे तया रहेगा जैसे हमेशा से खड़ा रहते आया है फिलाल न्यूज लाइट के लिए मैं आरेन मिश्र आपके साथ धन्यवाद